नमस्कार दोस्तों अपनी पोस्ट में आपका एक बार फिर से स्वागत है बात जब सह अभिनेताओं की चल ही पड़ी है तो आज हम आपको साइंदा इफ्तकार एहमद शरीफ के बारे में बताएंगे जी हाँ आपने इन्हें नाम से तो नहीं पहचाना होगा लेकिन आप इन अंदर में पैदा हुए इफ्तकार का जनम 22 फरवरी 1920 को हुआ था और 4 मार्च 1995 में 75 वर्ष की उम्र में यह हम सब को अलविदा कह गए आज हम आपको इनका घर दिखाएंगे यह घर जालंदर में ही स्थित है और बेहदी खूबसूरत और स्पेशियस बताया जाता है इस घ 1938 से लेकर 1992 तक वो फिल्मों में एक्टिव रहे थे 1950 में मुकदर नाम की फिल्म में उन्हें अशोक कुमार ने रोल दिया था और इसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़ कर नहीं देखा इफ्तकार ने हाना जोसभ से विवा कर लिया था वो कलकत्ता की रहने वाली थी और आपको बता दें कि इफ्तकार की आखरी फिल्म 2008 मे आई थी जिसका नाम यार मेरी जिन्दगी था उन्होंने कई फिल्मों में काम किया और कई बार प्रक्ख्याती हासिल की हम आशा करते हैं कि आपको उनका घहर अच्छा लगा होगा और आप इसे अपने मित्रों के साथ हमशे शेयर करेंगे दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें बेल बटन को जबन दबाएं भलेवाद